सिर्फ दो चीज़ों से बनने वाली ये barfi देखने में जितनी ज़्यादा शानदार लग रही है, खाने में उतनी ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। Hi everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ milk powder और शुगर से बनने वाली बहुत ही मज़ेदार सी barfi, जिसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। इस barfi को आप कोई festival में हो या फिर घर में पूजा हो, आसानी से बना सकते हैं। बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से तैयार हो जाती है और साथ ही साथ इसे बनाने के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए barfi बनाने की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। barfi बनाने से पहले सबसे पहले एक इस तरह का टिन हम तैयार कर लेंगे, जिसमें कि बटर पेपर मैंने लगा दिया है और थोड़े से घी से इसे ग्रीस कर लिया है। तो आप बिना बटर पेपर के इस टिन को सिर्फ घी से ग्रीस करके भी तैयार कर सकते हैं। barfi को आप थाली या प्लेट में भी जमा सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता और साथ ही साथ ड्राई रोज़ पेटल्स। इसी टिन में हमें अपनी barfi जमानी है, तो मैंने पहले से ही ये प्रिपरेशन करके रख ली है। टिन हमारी तैयार है। अब barfi बनाने के लिए एक बोल में डाल देंगे तीन cup milk powder. यहाँ पे आप डेयरी वाइटनर या फिर milk powder कुछ भी ले सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दूंगी घी। तो यहाँ पे मेल्टेड घी मैं यूज़ कर रही हूँ। तीन cup milk powder में करीब मैं आधा कप और एक चौथाई कप घी डाल के इस तरह से जैसे आटे में मोयन लगाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से अच्छे से milk powder में घी डाल के मैं मिक्स कर लूँगी। Milk powder में घी डाल के इस तरह से मिक्स करने से हमारी barfi काफ़ी अच्छी सॉफ्ट बनेगी। अक्सर milk powder की जो barfi बनती है वो दांतों में जाके चिपकती है, तो उस तरह की barfi ना बने इसके लिए ये जो है स्टेप करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए आधा कप और एक चौथाई कप घी डाल के मैंने अच्छी तरीके से milk powder में मिक्स कर लिया है। और जब हम हाथ से इस तरह से लड्डू जैसा इसे बना रहे हैं तो आसानी से ये बन जा रहा है। तो बस milk powder रेडी है। तो चलिए बना लेते हैं barfi के लिए चाशनी। तो एक कढ़ाई में मैं डाल दे रही हूँ दो कप शुगर और एक कप पानी। तो मैंने वही कप यूज़ किया है जिससे मैंने milk powder लिया। अब यहाँ पे हमें इसका कोई शुगर सिरप नहीं बनाना है, इसकी एक तार की चाशनी बनानी है। तो इसमें बॉयल आने लगे तो उस टाइम पे हम ऐड कर देंगे इलायची का पाउडर और साथ ही साथ केवड़ा जल। अब इन दोनों को ऐड करने से क्या होगा, जो milk powder की स्मेल है वो barfi में बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो यहाँ पे चलिए हम इसे चेक कर लेते हैं। इसे दस मिनट हो गए बॉयल होते होते। तो एक तार की चाशनी यहाँ पे हमारी बन के तैयार है। देखिए एक तार बन रहा है, तो बस चाशनी डन है। यहाँ पे मैंने गैस को ऑफ कर दिया है और इसमें धीमे धीमे करके हम milk powder ऐड करेंगे। एक साथ बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। तो यहाँ पे धीमे धीमे करके ही milk powder ऐड करें और ये देखिए इस तरह से चलाते रहें ताकि इसमें कोई भी लम्स ना आए। तो मैं यहाँ पे तीन बैचेस में milk powder ऐड कर रही हूँ।
और यहाँ पे जैसे ही milk powder हम ऐड कर लेंगे, हम गैस को ऑन कर देंगे। और यहाँ पे फ्लेम को मैंने लो पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं ब्राउन barfi बनाने वाली हूँ, इसलिए मैं फ्लेम को लो पे रख रही हूँ और बिल्कुल आराम आराम से इसे बनाऊँगी। अगर आपको barfi वाइट कलर की चाहिए तो आप मीडियम फ्लेम पे इसे बनाएँ। बस इस बात का ध्यान रखें कि आप इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहें ताकि इसमें कोई भी लम्स ना आए। यहाँ पे मैं थोड़ा सा केसर वाला दूध ऐड कर रही हूँ। इससे इसका कलर मतलब barfi का कलर बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा और फ्लेवर भी इसका बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इस barfi को जब आप बनाएँगे ना तो आप बिल्कुल भी ये दांतों से ना ही चिपकेगी और ना ही इसमें milk powder की स्मेल आने वाली है, क्योंकि हमने इसमें kewara water, केसर दूध और साथ ही साथ इलायची का पाउडर ऐड किया है। तो इससे milk powder की स्मेल इसमें से बिल्कुल भी नहीं आने वाली है। अब barfi जमने के लिए रेडी है या नहीं, इसे चेक करने के लिए एक छोटी सी बोल में मैं थोड़ा सा barfi का जो बैटर है वो निकाल लूँगी और इसे ठंडा होने के बाद इसकी गोलियाँ हम बना के देखेंगे। अगर इसकी गोलियाँ या लड्डू जैसे बनते हैं तो इसका मतलब barfi हमारी जमने के लिए रेडी हो चुकी है। तो देखिए इस तरह का लड्डू जैसा ये बनने लगा। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे इसकी अभी भी हलवे जैसी कंसिस्टेंसी है। तो इस स्टेज पे मैंने गैस को ऑफ कर दिया है और इसे इसी तरह से चलाते हुए हमें इस तरह का डो फॉर्म में इसे ले आना है। तो देख सकते हैं आप, गैस को ऑफ कर दिया था मैंने और इस तरह से इसे हम चलाते जाएँगे तो गरम कढ़ाई के अंदर ही ये इस तरह से डो फॉर्म में आ जाएगा। और अब ये बिल्कुल जमने के लिए रेडी है। तो जो टिन हमने ग्रीस करके रखी थी उसमें हम ये सारा डो ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो सारा डो फटाफट से हमें ट्रांसफ़र कर लेना है और इसे इवन कर लेंगे, बिल्कुल इक्वली इसे सेट कर लेंगे। तो यहाँ से स्पैचुला से इसे इस तरह से स्प्रेड करके बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने इसे अच्छे से स्पैचुला की हेल्प से सेट कर लिया है। अब इसे हमें तीन से चार घंटे के लिए काउंटर टॉप पे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो barfi हमारी तीन से चार घंटे बाद अच्छे से जम के तैयार हो गई है। तो चलिए यहाँ पे इस तरह से इसे डीमोल्ड कर लेते हैं और साथ ही साथ बटर पेपर इसका हम निकाल लेंगे। अब barfi को आप अपने मनपसंद शेप में कैसे भी कट कर सकते हैं। देख सकते हैं कितनी बढ़िया बनी है ये barfi. तो यहाँ पे barfi को मैंने कट कर लिया है। इस तरह से स्क्वायर शेप में मैंने इसे कट किया है। आप चाहें तो रेक्टेंगल शेप में या फिर ट्रायंगल शेप में कैसे भी इसे कट कर सकते हैं। हमारी बहुत ही मज़ेदार से milk powder barfi बनके तैयार है। आपने देखा सिर्फ दो इंग्रेडिएंट से ये barfi बनके तैयार हो जाती है। हमें बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है।
तो हमारी milk powder barfi बनके तैयार है। इस रक्षाबंधन आप इसे ज़रूर बनाएं और साथ ही साथ आपके घर में कोई भी festival हो तो फटाफट से ये barfi आप घर में बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं barfi का टेक्सचर आपको दिखाती हूँ और साथ ही साथ इसे तोड़ के दिखाती हूँ कि ये बिल्कुल भी चुई नहीं बनी है, बहुत ही बढ़िया बनी है ये। तो सिर्फ दो चीज़ों से इतनी शानदार हमारी barfi बनके तैयार है। इस रक्षाबंधन या किसी भी festival पे इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी आज की milk powder barfi की रेसिपी कैसी लगी। चैनल पे पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर क्लिक करें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.